Hello everyone, this is Kritika and welcome back to our channel Kritika BLLB. Students, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अपनी सीरीज का क्वेश्चन नंबर 12, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ तक कि ये इस बार BLLB के एग्जाम में भी इस बार आया था, लॉन्ग और शॉर्ट दोनों में ही। तो आप समझ सकते हो कि कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस पर ज़्यादा वीडियोज़ अवेलेबल नहीं है, नोट्स नहीं है, तो बच्चों को इस क्वेश्चन को समझने में काफ़ी प्रॉब्लम भी होती है। तो आज हम इस वीडियो को बहुत अच्छे से देखेंगे और इस टॉपिक को, विधायन का निरसन ये क्या है, इसको बहुत अच्छे से समझने वाले हैं। काफ़ी लीडिंग केसेस भी दिएंगे देंगे इसमें, जिससे कि हम और अच्छे से समझ पाएंगे। ओके, और इसमें कुछ और भी टॉपिक्स हैं जो कि एग्जाम में शॉर्ट क्वेश्चन में बन जाते हैं, उनको भी डिस्कस करेंगे। ओके, तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप LLB या BLLB के स्टूडेंट्स हैं और अभी तक आपने इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो इस चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिए, क्योंकि इसमें हम आप लोगों के एग्जाम से रिलेटेड, आंसर राइटिंग से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस बनाते रहते हैं। और मेरा टारगेट है कि LLB और BLLB के जितने भी सेमेस्टर हैं उनमें सभी सब्जेक्ट्स के टॉप 15 क्वेश्चन की मैं सीरीज़ बना के डाल दूं और उनके नोट्स मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा दूं, जिससे कि बच्चों की ये जो प्रॉब्लम रहती है कि वो किस क्वेश्चन को पढ़ें और किस क्वेश्चन को ना पढ़ें लॉन्ग क्वेश्चनों में, तो इस प्रॉब्लम को मैं सॉल्व कर दूंगी। ओके, तो इसलिए इस चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करिएगा और अपने दोस्तों को भी इसके बारे में बताइएगा, ताकि वो भी ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस का फ़ायदा उठा सकें और ऐसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन की जो हम नोट्स बना के देंगे आपको, तो इनका भी फ़ायदा उठा सकें। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। तो क्वेश्चन आपको देख रहे हैं, आप लोग देख रहे हैं स्क्रीन में दो क्वेश्चन लिखे हुए हैं। इन दो क्वेश्चनों में से ही कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। विधायन के निरसन से आप क्या समझते हैं, विधायन की कसौटी को वादों की सहायता से समझाइए। या इस तरह से क्वेश्चन आ जाए कि निर्णयित वादों की सहायता से विधायन के निरसन तथा पुनर्जीवन का वर्णन करिए। ठीक है, इस तरह से कोई भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में आ सकता है। अब इसका आप आंसर कैसे देंगे ये देखते हैं। संसद के द्वारा पारित अधिनियम पर जब राष्ट्रपति अपनी सहमति दे देते हैं तो ऐसी सहमति के 12 घंटे के पश्चात वह अधिनियम प्रवर्तन में आ जाता है और यही इस उसके आरंभ की तिथि होती है। जैसा कि सभी जानते हैं कि संसद का काम होता है कानून का बनाना, कानून को बनाना, और संसद के जो दो हाउस होते हैं, एक होता है लोकसभा, एक होता है राज्यसभा। तो लोकसभा और फिर राज्यसभा, इन दोनों से जब विधेयक पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति के पास जाता है और राष्ट्रपति जैसे ही उसमें हस्ताक्षर कर देते हैं वो कानून बन जाता है। ओके, उसके 12 घंटे बाद वो कानून बन जाता है, प्रवर्तन में आ जाता है और वही उसके प्रवर्तन की तिथि होती है। ओके, अब हम देखते हैं, ये तो हो गया, हमने समझ लिया कि कानून बनाती कैसी है संसद। अब हम ये देखेंगे विधायन का निरसन, निरसन क्या है, कैसे विधायिका करती है। यद्यपि विधायन विधायिका का कार्य है, ठीक है, विधायन यानी कानून बनाना विधायिका का कार्य है, वह स्वयं कानून का निर्माण करती है तथा स्वयं निरसन भी करती है। विधायन का समय प्रारंभ से ही निश्चित कर दिया जाता, यदि मतलब इसमें कहा गया है कि यदि विधायन का समय प्रारंभ से ही निश्चित कर दिया गया हो तो निश्चित अवधि के बीत जाने के पश्चात वह स्वतः ही समाप्त हो जाता है। मीन्स अगर किसी कानून को विधायिका ने बनाया है, उसका समय पहले से ही निश्चित कर दिया है, तो जैसे ही उसका अवधि निश्चित, जो निश्चित की गई अवधि जब समाप्त हो जाती है तो कानून भी अपने आप ही समाप्त हो जाता है। ओके, और निरसन से तात्पर्य निराकृत करना या विधायी शक्ति से कोई औपचारिक विधि शून्य करना। जिस प्रकार विधायिका को विधि के सृजन की अधिकारिता होती है, उसी प्रकार से उसे यह अधिकार प्राप्त होता है कि वह विधायन को निरसन करे यानी समाप्त करे। और इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि जो विधायन का निरसन है वो दो प्रकार से किया जाता है, अभिव्यक्त निरसन और विविच्छित निरसन। अब इसमें देखते हैं कि अभिव्यक्त निरसन क्या है। अभिव्यक्त निरसन से तात्पर्य है कि जब पश्चातवर्ती संविधि अभिव्यक्त रूप से यह घोषित करती है कि पूर्व की संविधि विखंडित और निराकृत होगी, अभिव्यक्त संगति अभिव्यक्त निरसन कहा जाता है। ओके, मीन्स क्या है कि जब पश्चातवर्ती संविधि मीन्स जो पश्चातवर्ती संविधि से तात्पर्य है जो बाद में जो नई संविधि बनती है, ठीक है, पश्चातवर्ती संविधि में जब अभिव्यक्त रूप से इसके विषय में कहा गया होगा कि जो पुरानी संविधि है, जो पहले से बनी संविधि है, तो उसको समाप्त किया जा रहा है या उसको निरसन किया जा रहा है, तब पुरानी वाली संविधि जब खत्म होती है, जो समाप्त होती है, तो इस प्रकार के जो निरसन को अभिव्यक्त संविधि कहा जाता है। मीन्स जब अभिव्यक्त रूप से कहा गया हो पश्चातवर्ती संविधि में इसके विषय में घोषणा की गई हो और तब अगर कोई पुरानी संविधि समाप्त होती है तो इसे अभिव्यक्त निरसन कहा जाएगा। और इस पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है, भारत संघ वर्सेस वेंकटेशन का मामला है। इस मामले में उच्चतम न्यायालय ने यह निर्णय दिया कि जब दो संविधियां एक दूसरे से अस्पष्ट, जब एक दो संविधियां एक दूसरे से स्पष्टता असंगत न हो तो न्यायालय सामान्यतः विविच्छित निरसन स्वीकार नहीं करेंगे। यदि कानून का स्पष्ट उल्लिखित निरसन करना हो, यदि कानून का स्पष्ट उल्लिखित निरसन करना हो तो यह यह अधिनियम में ही उल्लिखित कर दिया जाता है। इस अधिनियम यह क्या उल्लिखित किया जाता है ये देखते हैं। इस अधिनियम के विपरीत विद्यमान सभी विधियों के समस्त उपबंध निरसित किए जा रहे हैं। मीन्स इसमें कहा गया कि जब दो संविधियां स्पष्टता एक दूसरे के आस असंगत ना हो, ओके, तब न्यायालय उनको विवेचित निरसन नहीं कर सकता है। और ऐस अगर संविधि का निरसन करना होगा तो उसका उल्लिखित निरसन करेगा, किस प्रकार से करेगा कि उस संविधि में जो पश्चातवर्ती जो नई संविधि बनी हुई है उसमें स्पष्ट रूप से इसका उल्लेख किया गया हो कि इस नई वाली अधिनियम जो नई संविधि बनी है इसके विपरीत जितनी भी संविधियां हैं उनको समाप्त किया जा रहा है। तो इस प्रकार के निरसन को अभिव्यक्त निरसन कहा जाता है। अब देखते हैं विवेचित निरसन क्या होता है। विवेचित निरसन से तात्पर्य ऐसे निरसन से है जहां पश्चातवर्ती संविधि पूर्व विधि से इस प्रकार असंगत और असमन्वयकारी उपबंध निर्मित करती हैं कि दोनों में से कोई एक ही विधि प्रवर्तन में रह सकती है तो पूर्व की विधि विवक्षित रूप से निरसित मानी जाएगी। मीन्स क्या है कि जब दो संविधियाँ हों एक ही विषय पर, जब कोई दूसरी संविधि निर्मित की गई हो और वहाँ पर पूर्व संविधि और जो नई संविधि बनी है वो दोनों के उपबंध एक दूसरे से असंगत हो, असमन्वयकारी हो, मीन्स उनके बीच में कोई समन्वय ना हो, बिल्कुल विपरीत हो, विरोधी हो, दोनों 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 प्रावधान जो हैं वो न रह पाए, ठीक है, पुरानी संविधि और नई संविधि दोनों के प्रावधान अस्तित्व में ना रह पाए, प्रवर्तन में ना रह पाए एक साथ, तो वहाँ पर पुरानी संविधि का जो उपबंध है वो अपने आप समाप्त माना जाएगा और इस प्रकार का जो निरसन है उसे विवक्षित निरसन कहा जाएगा। मीन्स इसमें नए वाले संविधि में कोई स्पष्ट रूप से उल्लेख तो किया नहीं गया था कि पुरानी संविधि को समाप्त किया जा रहा है, लेकिन फिर भी वो समाप्त हो गई, ठीक है, तो इसको क्या कहा जाएगा, विवक्षित निरसन कहा जाएगा। ओके, अब इस पर हम केस लिख देते हैं एक, क्या लिखेंगे, दिल्ली नगर निगम वर्सेस शिवशंकर। ये केस काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, अगर आप केसेस मेंशन करोगे अपने आंसर में तो आप आपको ज़्यादा अच्छे नंबर मिलेंगे। ओके, तो इस मामले में क्या हुआ, इस मामले में उच्चतम न्यायालय ने यह भी निर्धारित किया कि जब दो जब दो अधिनियम परस्पर असंगत विरोधी हो तो पश्चातवर्ती अधिनियम के द्वारा पूर्ववर्ती अधिनियम को विवक्षित रूप से निर, निरसित किया माना जाएगा। मीन्स इसमें कहा गया कि जब दो अधिनियम परस्पर विरोधी हों, एक दूसरे के असंगत हों, तो जो पश्चातवर्ती अधिनियम है, जो नया अधिनियम बना है, बाद में अधिनियम बना है, इसके द्वारा पूर्व के अधिनियम को निराकृत माना जाएगा, वो भी विवक्षित निरसन माना जाएगा। अब इसमें देखते हैं निरसन की कसौटी, जो विवक्षित निरसन की कसौटी क्या, हम कब विवक्षित निरसन करेंगे, ठीक है, तो इस पर तीन बातें दी गई हैं। इन बातों पर हम जब इन बातों पर विचार करेंगे, जब इन बातों को फुलफिल करेंगे तभी आ, हम विवक्षित निरसन मानेंगे और या तभी विवक्षित निरसन किया जा सकता है। पहला नंबर है आपका, जब किन्हीं दो विधायी उपबंधों में सीधा विरोध परिलक्षित हो, मीन्स जब किसी दो विधायी उपबंधों में सीधा विरोध परिलक्षित होता है तब विवेचित निरसन माना जाएगा। सेकंड है हमारा, जब विधायिका ने किसी पुरानी संविधि की जगह उसी विषय वस्तु के संबंध में वृहत संहिता को निर्मित करके पुरानी के स्थान पर नए विधायन का निर्माण किया है। मीन्स जब विधायिका ने पुरानी संविधि की जगह पर उसी विषय वस्तु पर कोई नई संविधि का निर्माण किया है, ठीक है, और तब वहाँ पर हम मानेंगे, जो वहाँ पर विवक्षित निरसन मानेंगे या वहाँ पर विवक्षित निरसन किया जाएगा। थर्ड है हमारा, जब दो विधियाँ एक ही क्षेत्राधिकार को आच्छादित करती हूँ, यानी जब दो संविधियाँ एक ही क्षेत्राधिकार पे बनी हो तो वहाँ पर जो पहले से बनी संविधि, जो पुरानी संविधि है उसको समाप्त कर दिया जाएगा और जो बाद में जो नई संविधि बनी है उसको प्रवर्तन में रखा जाएगा, ठीक है। अब इस पर हम केस क्या लिख सकते हैं कि R S Raghunath versus Karnataka राज्य, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट केस है। इस मामले में उच्चतम न्यायालय ने यह कहा कि, कि पुरानी अधिनियम की उपयोगिता विद्यमान हो तो, मीन्स अगर पुराना अधिनियम जो बना हुआ है पहले से, अगर उसकी उपयोगिता विद्यमान है तो वहाँ विवक्षित निरसन की अवधारणा नहीं मानी जाएगी। और अभी तक हम क्या देख रहे थे कि अगर कोई पुराना कानून पहले से बना है और वहाँ पर अगर कोई नया कानून उसी विषय वस्तु पर बन जाता है तो पुराना कानून समाप्त हो जाता है। लेकिन इस मामले में कहा गया कि अगर कोई पुराना कानून बना हुआ है और उसकी उपयोगिता अगर है, विद्यमान है, तब वहाँ पर चाहे जितने नए कानून बन जाएं पुराना कानून समाप्त नहीं होगा। अब इस पर देख लेते हैं, इस पर कहा गया कि इसलिए खाद्य अपमिश्रित निवारण अधिनियम उन्नीस सौ चौवन और उसके अंतर्गत बना जो नियम था आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के अधिनियम के बाद निरसन की अवधारणा नहीं की गई। ठीक है, मीन्स ये जो आप खाद्य अपमिश्रित अधिनियम जो है, खाद्य अपमिश्रित निवारण अधिनियम, ये पहले से बना हुआ था, उन्नीस सौ चौवन में बना था, और इसके बाद जो बना आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 बना। लेकिन जो बाद वाला कानून था इसके द्वारा पहले वाले कानून को समाप्त नहीं किया गया, जबकि दोनों में ही सिरके की गुणवत्ता के बारे में बात किया गया था, दोनों में ही इसके बारे में प्रावधान किया गया है। ओके, क्योंकि पहले वाले कानून की उपयोगिता विद्यमान है। अब इस पर देखते हैं कि सामान्य तथा विशिष्ट विधियों के आधार पर निरसन की कसौटी, मीन्स हम सामान्य और विशिष्ट विधियों के द्वारा कब निरसन करेंगे, मीन्स कब कानून को समाप्त कर सकते हैं। तो विशिष्ट विधि तथा सामान्य विधि में कुछ अंतर है, वह यह है कि विशिष्ट विधि किसी एक ही विषय की पूर्ण विधि को समेटकर बनाई जाती है। मीन्स विशिष्ट विधि जो होती है किसी एक ही विषय पर जितने भी कानून हैं, जितने भी विधि है, उन सभी को समेट कर बनाई जाती है, जबकि सामान्य विधि विस्तृत करते हुए विशिष्ट विधि का भी संदर्भ प्रकट करती है। अतः यदि पहले से किसी विषय पर विशिष्ट विधि विद्यमान है तो सामान्यतः पश्चातवर्ती सामान्य विधि के विपरीत प्रावधानों के कारण निरसन नहीं माना जाएगा। मीन्स इसमें कहा गया कि अगर इसमें कहा गया कि विशिष्ट विधि को सामान्य विधि के द्वारा समाप्त नहीं किया जाएगा, ठीक है, चाहे उनके प्रावधान विपरीत ही क्यों ना हो। क्यों इसमें और एक केस है ये म्यूनसिपल को municipal council Palai versus T J Joseph. इसमें जो न्यायाधीश मधोलकर ने इसमें कहा कि विशिष्ट विधि वो होती है जो कि कुछ विशिष्ट व्यक्ति और कुछ विशिष्ट स्थानों पर लागू होती है, जबकि सामान्य विधि वो होती है जो सभी व्यक्तियों पर और सभी जगह पर लागू होती है, और सामान्य विधि के द्वारा विशिष्ट विधि को समाप्त नहीं किया जा सकता है। ओके, और इसमें यह भी कहा गया कि जहाँ तक संभव हो तो दोनों ही विधियों के प्रावधानों को प्रभावी रूप देना चाहिए।
वहाँ पर विशिष्ट विधि को समाप्त नहीं किया जाएगा। अब यहाँ तक तो हमारा ये हो गया आंसर, आप देख सकते हो विधायन का निरसन, इसमें हमने पढ़ लिया विधायन का निरसन प्रकार कौन-कौन से हैं, ठीक है, विधायन का निरसन क्या है, किस किस तरीके से विधायन का निरसन किया जाता है और कौन-कौन सी इसकी कसौटियां हैं, ये सब हम लोगों ने पढ़ लिया। अब यहाँ पर दो कल्प निरसन का सिद्धांत और ये आपका है पुनर्जीवन का सिद्धांत, ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ये आपके लॉन्ग क्वेश्चन के साथ कभी-कभी आ जाता है कि विधायन का निरसन क्या है, कल्प निरसन का सिद्धांत बताइए, ठीक है, इस तरह से, या फिर इनका शॉर्ट में आ जाता है कभी-कभी, या लॉन्ग में इनके साथ आ जाता है। तो ये दोनों पॉइंट भी समझने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, ठीक है। तो जल्दी से समझ लेते हैं क्या है कल्प निरसन का सिद्धांत। तो कल्प आप बहुत अच्छे से सिंपल लैंग्वेज में बता देती हूँ कि कल्प निरसन क्या है कि जब किसी संविधि को बहुत दिन तक प्रयोग नहीं किया जाता है, मीन्स जब किसी कानून का बहुत दिन तक उपयोग में नहीं लाया जाता है उसको, तो वह समाप्त हो जाता है। ऐसी उपधारणा भारत में नहीं है और ना ही इंग्लैंड में है, लेकिन ऐसी उपधारणा इंग्लैंड में जरूर है। वहां पर अगर कोई कानून बहुत दिन तक उपयोग में नहीं लाया गया है, ठीक है, और उसके विपरीत कोई दूसरी उनकी एक कोई स्थानीय प्रथा या नियम कानून को प्रच-, मतलब, अ, पालन किया जा रहा है, तो वहां पर उस कानून को समाप्त कर दिया जाता है जिसका पालन नहीं किया गया है। ओके, जैसे कि अगर भारत के संदर्भ में हम देख लें तो भारत में दहेज उन्मूलन जो एक कानून बना था, ठीक है, दहेज प्रथा के विपरीत में, तो यहाँ पर क्या हुआ, आज भी इस कानून का ना के बराबर पालन किया जाता है। आज भी दहेज उन्मूलन को आज भी मानना माना नहीं जाता इस कानून को। तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये कानून समाप्त हो गया, ये कानून अभी भी है, प्रवर्तन में है, ठीक है। और इसके विपरीत चाहे जितनी भी प्रथाएं इसके विपरीत प्रारंभ क्यों ना हो जाए, जब तक विधायिका इस कानून को समाप्त नहीं करेगी तब तक कानून समाप्त नहीं हो माना जाएगा। अब इसकी थ्योरी देख लेते हैं कैसे हम लिखेंगे। संसद के द्वारा अधिनियम, संसद के द्वारा अधिनियमित कोई भी संविधि बहुत दिन तक अप्रयोग के कारण अपने आप से निरसित नहीं मानी जाती है। ओके, ऐसी परंपरा इंग्लैंड में तो नहीं है, परंतु स्कॉटलैंड में ऐसी कल्प निरसन की अवधारणा की जाती है। किंतु यह तब ऐसा माना जाता है जब किसी संविधि का बहुत दिनों तक प्रयोग नहीं किया गया हो और उसके प्रतिकूल यानी विपरीत कोई लोक प्रचलन द्वारा विपरीत नियम का पालन किया गया हो, तो अप्रयुक्त पुरानी संविधि को कल्प निरसन के समान मान लिया जाता है। भारत में कल्प निरसन की कल्पना नहीं की गई है, ठीक है, क्योंकि भारत में इंग्लैंड की तरह ही इंग्लैंड की व्यवस्था अपनाई गई, इंग्लैंड की विधिक व्यवस्था अपनाई गई है, इसलिए भारत में कल्प निरसन की व्यवस्था नहीं की गई है, इस नियम को नहीं अपनाया गया है। अब इस पर एक केस है कि महाराष्ट्र राज्य वर्सेस नारायण, इस मामले में उच्चतम न्यायालय ने कल्प निरसन के सिद्धांत को अस्वीकार कर दिया, लेकिन municipal corporation versus Bharat Forge company limited के मामले में स्कॉटलैंड के सिद्धांत का अनुसरण किया। ओके, अब इस पर हमारा जो दूसरा केस है, सॉरी दूसरा जो हमारा सिद्धांत है पुनर्जीवन का सिद्धांत, ये क्या है इसको देख लेते हैं।
साधारण खंड अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे की धारा सात के अनुसार जब कोई विधि निरसित की जाती है तो उसके पूर्व यदि कोई निरसनकारी विधि रही हो तो इसके बाद इसके बाद वाली विधि ने निरसन किया था तो यह निरसित विधि स्वतः ही पुनर्जीवित नहीं हो जाएगी, हो सकेगी। यदि विधायिका इसे पुनर्जीवन करने का आशय रखती है तो इसके क्या कि तो उसका उल्लेख करना होगा। मीन्स इसको हम बहुत अच्छे से आप समझ सकते हैं, इजी लैंग्वेज में समझाऊं तो जब कोई पुरानी संविधि पहले से बनी हुई है, सपोज कोई बनी थी पहले संविधि और इसको नया कानून बना करके उसको समाप्त कर दिया गया, ओके, तो यहाँ पर पुरानी संविधि का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। अब ये जो कानून, नया कानून बना हुआ है, इसको अगर आगे चल के भविष्य में इसको अविधि मान्य घोषित कर दी जाए या इस नए कानून को समाप्त कर दी जाए, तो यहाँ पर क्या प्रश्न यह उठता है कि क्या जो पुरानी विधि को समाप्त किया गया था नई संविधि के द्वारा, तो क्या वह पुनः जीवित हो जाएगी? क्योंकि नई संविधि तो अविधिमान घोषित हो गई। तो इसी पर है कानूनी सिद्धांत। तब इस पर अलग अलग विद्वानों ने विचार दिए हैं अलग अलग, ठीक है। तो इसमें भारत में ऐसा नहीं है, भारत में ऐसी पुरानी संविधि समाप्त जो समाप्त की गई थी वो पुनर्जीवित नहीं हो जाएगी जब नई संविधि को निरसन किया जाएगा। इस पर आप केस देखते हैं, इससे हम और अच्छे से समझ जाएंगे। कोटेश्वर कोटेश्वर विट्ठल कामत वर्सेस के रंगप्पा के मामले में पुनर्जीवन के संबंध में नियम का उल्लेख करते हुए उच्चतम न्यायालय ने अभिव्यक्त किया कि एक बार जब पुरानी संविधि को नई संविधि के द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया गया हो तो पुराना नियम अस्तित्व में नहीं रह जाता है, और यदि ऐसे नियम को अविधिमान्य निर्धारित कर दिया जाता है तो पुराना नियम स्वतः पुनर्जीवित नहीं हो जाता। ओके, वही बात इस मामले में कही गई है। अब इस पर क्या कहा गया है कि किंतु स्थायी संविधि को अस्थायी संविधि के द्वारा निरसित किया गया हो तो अस्थायी संविधि निरसन यानी जो अस्थायी संविधि है निरसित हो जाए तो पुरानी संविधि पुनर्जीवित हो जाएगी, अलग से इसके लिए कोई विधान विधायन नहीं बनाना पड़ेगा। मीन्स क्या है, पहले हम ये जान लेते हैं अस्थायी संविधि और स्थायी संविधि क्या है। स्थायी संविधि जो हमेशा हमेशा के लिए बनाई गई हो, जिसके लिए कुछ समय निश्चित न किया गया हो, जो हमेशा के लिए बनी हो, जैसे कि हमारे भारतीय दंड संहिता, संविदा अधिनियम, ये कुछ निश्चित समय के लिए, कुछ समय के लिए नहीं बनी, ये हमेशा हमेशा के लिए बनी, ये स्थायी संविधि है। अस्थायी संविधि जो कुछ समय के लिए बनी होती हैं, थोड़े समय के लिए बनी होती हैं, ये अस्थायी संविधि होती हैं, ठीक है। तो जब किसी स्थायी संविधि को अस्थायी संविधि के द्वारा समाप्त कर दिया गया, सपोज किसी स्थायी संविधि को अस्थायी संविधि के द्वारा समाप्त कर दिया गया और आगे चल के भविष्य में अगर अस्थायी संविधि को अविधिमान घोषित कर दिया जाएगा तो जो हमारी पुरानी संविधि थी, स्थायी संविधि थी, तो वह पुनः जीवित हो जाएगी, उसके लिए कोई अलग से विधान नहीं बनाना पड़ेगा। ओके, आई होप आप लोग समझ गए होंगे। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम से चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा, मैं वहाँ पे अपलोड कर दूंगी और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। ओके, तो आज इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you in the next video, till then bye bye, take care.